हाँ जी बेटा, क्या हाल है जी आपका? तो Consignment को आगे बढ़ाने का टाइम है। Consignment कल हमने शुरू किया जी, तो इंटरेस्टिंग लग रहा है चैप्टर, नया चैप्टर हम सबके लिए। तो इसके अंदर हम एंट्रियों में घूम रहे थे, आपको याद होगा। आ, एक बार रिवीजन लगाते हैं। In the books of consignor बात चल रही थी कि जनरल एंट्रियां कैसे होंगी। तो जब Consignment पे कंसाइनी को गुड्स कंसाइनर भेजेगा तो गुड्स भेजने की क्या एंट्री करेगा? Sir consignment to Ram, consignment to Mohan, जो भी कंसाइनी का नाम होगा, account debit to goods sent on consignment account. ये एंट्री होगी गुड्स को Consignment पे भेजने की, डिस्पैच करने की। फिर जो एक्सपेंसेस इनकर होंगे कंसाइनर के, कंसाइनर के ध्यान से सुनना, कंसाइनर के, सर उसकी वो क्या एंट्री करेगा? सर उसकी वो एंट्री करेगा consignment account debit to bank या कैश। हाँ, अगर उधार पे है तो टू सप्लायर, मतलब जो भी बंदे का नाम है जिससे उधार लिया, नहीं तो टू एक्सपेंस आउटस्टैंडिंग। अब इसमें इन्होंने पूरा लॉजिक समझाया था कि आप अगर एक्सपेंस अकाउंट पहले डेबिट कर देते हैं, फिर आपको एक्सपेंस टू बैंक करना पड़ेगा, फिर आफ्टर that आपको Consignment टू एक्सपेंस करना पड़ेगा। तो इससे अच्छा आप ये रहने दें और सीधी एंट्री ये डाल दें। ये बात भी हमें समझ आ गई थी। और जे आपके कंसाइनी से कोई एडवांस आता है आपको, तो कंसाइनी से जो भी एडवांस आएगा ओदी ये एंट्री होगी, बैंक अकाउंट डेबिट या cash account debit to consignee's personal account. यहाँ तक की बात हमने कल कर ली थी। अब क्या आता है, on the receipt of account sale from consignee. अब अकाउंट सेल क्या होता है? अकाउंट सेल एक डॉक्यूमेंट होता है जो कंसाइनी कंसाइनर को बना के भेजता है। शॉर्ट में आप कह सकते हैं कि पूरा हिसाब किताब उसमें वो उसे देता है, समझे कि नहीं? मैं यहाँ चेक करता हूँ कि इंस्टीट्यूट ने शायद ਇਹਦੇ बारे में कहीं ना कहीं बात रखी भी हो, क्योंकि इंस्टीट्यूट आपको हर चीज़ नहीं बताता होता बेटा। कई बार ये चीज़ें बहुत आगे पीछे कर देते हैं, जिसमें हम कह देते हैं कि काफ़ी देर हो गई है तो बताने में। ये आ गया sir account sale, no doubt it is there, तो we must make use of it. अब अकाउंट सेल पे आपको थ्योरी भी आ सकती है लिखने में चार नंबर में कि अकाउंट सेल क्या होता है। सर पहले प्रैक्टिकली समझ लो, कंसाइनर ने कंसाइनी को गुड्स बेचे, सेल तो हुई नहीं उस वक्त, क्या जिम्मेवारी दी कंसाइनी को कि बेटा इसको बेचो, अगर बेचोगे तो उस पर तुम्हें कमीशन दे देंगे, बाकी इसके रिगार्डिंग जो भी खर्चा होगा वो हम उठा लेंगे। तो अकाउंट सेल एक डॉक्यूमेंट है, एक समरी है जो कंसाइनी कंसाइनर को भेजता है, जिसमें वो बताता है कि आपके भेजे हुए गुड्स में से मैंने इतने गुड्स बेच दिए, ये मेरे खर्चे हो गए, ये मेरी कमीशन बनती है, इतना मैंने आपको एडवांस में भी दिया हुआ। मतलब हिसाब देता ना कि सर आपकी सेल हमने दस लाख की कर दी है, पर एक लाख तो उसमें से हमारी कमीशन बन गई है, कुछ हमारे खर्चे भी हैं, कुछ एडवांस में भी जा चुका है पहले ही, तो बाकी का पैसा हम आपको दे देंगे।
Account sale is a periodical summary statement sent by consignee to consignor. Periodical, it may be sent on weekly basis, it may be sent bi monthly और it may be sent on monthly basis. रोज भी बनाई जा सकती है, ऐसी कोई बात नहीं है। It contains the following details या डाटा रिगार्डिंग सेल्स कितनी हुई, एक्सपेंसेस कितने किए on the behalf of consignor, commission कितनी है, इन्वेंट्री कितनी बची है, एडवांस पेमेंट और security deposited with consignor and extent to which it has been adjusted, कितना पेमेंट वो आपको कर चुके हैं और कितनी उसकी एडजस्टमेंट हो चुकी है आज तक। कहता बैलेंस ड्यू और रिमिटेड। एंड में स्टेटमेंट विल शो कि भाई मेरे इतने पैसे देने रहते हैं या मैं इतने पैसे आपको साथ साथ ही भेज रहा हूँ। It is a summary statement, it is different from sale account. कहते हैं डिटेल्ड नहीं है कि ऐसे ना समझे कि ईच एंड एवरी डे पे कितनी सेल हुई वो इसमें लिख रखा होगा। हाँ, इसमें देख के ये जरूर पता चल जाएगा कि टोटल सेल कितनी हुई। तो it's a sort of summary statement, ध्यान ये भी रखना जरूरी है पूरा पूरा। देन अब हम वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। हमारी तो सर एंट्रियां चल रही थी, वहाँ वर्ड आ गया था अकाउंट सेल। अब सर की थोड़ी आदत ऐसी ख़राब है कि कुछ भी नया वर्ड आ जाए तो कोशिश सर की होती है कि बच्चे के सामने कर दूँ, कि बच्चा कंफ्यूज ना हो। On receipt of account sale from consignee, मतलब on receipt of this statement जो कंसाइनी कंसाइनर को भेजता है, आपके हाथ में इंफॉर्मेशन आएगी, आपको पता चलेगा कि वो कितनी सेल कर चुका है, कितने वो खर्चे कह रहा है। आओ फिर उनकी बातें करें। Account sale contains the detail of sale made by consignee, expense incurred by consignee, following entries are recorded. कहता है उसके लिए एंट्रियां रिकॉर्ड करनी होंगी। फॉर सेल, जितनी अकाउंट सेल में सेल दिखाई गई होगी उसकी entry. Consignee personal account debit to consignment account. प्यार से समझें, प्यार से आओ, रट्टा तो लगाना ही नहीं है ना। हम क्या बना रहे हैं, हम हैं इन दी बुक्स ऑफ क्या भी कंसाइनर, हम in the books of consignor हैं। तो यहाँ हमारा बनने वाला है Consignment अकाउंट, जिसके लिए एंट्रियां सीखी जा रही हैं। अब जब आपने गुड्स Consignment पे भेजे तो आपने एंट्री की consignment account debit to goods sent on consignment. यहाँ आएगी एंट्री 10 लाख रुपए। भेजने में आपका छोटा मोटा कुछ खर्चा हुआ फ्रेट कैरेज का, उसकी एंट्री की आपने Consignment टू बैंक, जो आपके एक्सपेंस हुए मान लीजिए 15,000 रुपए के। अब आपका कंसाइनी ये कहता है कि सर माल जो 10 लाख रुपए का आपने मुझे भेजा था, आपका कंसाइनी आपको अकाउंट सेल के माध्यम से ये कहता है कि जो 10 लाख रुपए का माल आपने भेजा था वो मैंने 15 लाख रुपए का बेच दिया है, उसकी मैंने सेल कर दी है 15 लाख रुपए की। तो सेल की एंट्री डालनी है सर। सर आमतौर पे जो सेल की एंट्री डलती है, आमतौर पे जो सेल की एंट्री डलती है, अगर कैश सेल हो गई हो तो कैश या बैंक अकाउंट डेबिट डिपेंडिंग, क्योंकि आजकल लोग चेक ही देते हैं या डेबिट क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करते हैं, तो ये एंट्री डलती है सेल की। तो, तो ऐसे तो एंट्री ये हो जानी चाहिए थी। हाँ जी सर, ये एंट्री हो जानी चाहिए थी। और अगर क्रेडिट सेल होती हो, क्रेडिट सेल होती हो तो एंट्री सर ये होती है, customer account debit to sale. ठीक है। अब यहाँ बात पता क्या है, ये तो बिल्कुल ही नहीं हुआ, पैसा तो हमारे पास बिल्कुल ही नहीं आया। ये सेल किसने की है? कंसाइनी ने। इसको एक डायग्राम के थ्रू समझ लें। ये आप हैं ए, ये है आपका agent B consignee, you are the consignor, आप हैं कंसाइनर और ये है कंसाइनी। सेल्स इसके यहाँ हुई है। सेल्स होने की ये आपको इंफॉर्मेशन भेज रहा है कि भाई सेल हो गई है। तो ये तो कहना बिल्कुल गलत होगा, क्योंकि ये तो जब पैसे कंसाइनी देगा तो एंट्री होगी बैंक टू कंसाइनी। अभी तो पैसा उसके पास ही है, इंफॉर्मेशन आ गई है कि सर सेल हो गई है। तो अगर इसे रिकॉर्ड करना हो तो कैसे करते हैं सर? इसमें कस्टमर की जगह कंसाइनी लिख दो, ये एंट्री तो डिलीट मार दो जी, ये एंट्री किसी बात की नहीं है। अगर यहाँ ऐसे लिख दें कस्टमर की जगह कंसाइनी, क्योंकि हमने सेल के पैसे लेने तो हैं पर हमें डायरेक्टली कस्टमर के साथ कांटेक्ट नहीं है, वो हमें नहीं जानता, हम पैसे किससे ले पाएँगे? कंसाइनी से। तो अगर मैं ये एंट्री कर दूं तो इसमें क्या गलती है? बिल्कुल सही है कि मेरे बिहाफ पे कंसाइनी ने सेल की है, पार्टी के साथ डीलिंग उसकी है, मेरी डीलिंग कंसाइनी के साथ है। पंद्रह लाख रुपए की एंट्री कर दी आपने। अब आगे ये सेल का अकाउंट कहाँ जाएगा? क्योंकि जब कस्टमर टू सेल होता है, आम जो होती है एंट्री, तो वो सेल ट्रेडिंग अकाउंट में जाती है, वहां से जीपी निकालती है वो सेल। याद है आपको? एंट्री होती है सेल टू ट्रेडिंग। पर अगर आपने इस वक्त मान लीजिए, क्योंकि हर गलत चीज को करके देखना चाहिए, sales account debit to trading लिख दिया, sale account debit to trading लिख दिया पंद्रह लाख रुपए से, सोच लीजिए बेटा क्या होने वाला है। ये आपसे लिखा गया, अब आपका मासूम Consignment अकाउंट यहां देखता रह जाएगा कि कॉस्ट मेरे में डेबिट की, ये कह के कि हर एक Consignment का प्रॉफिट लॉस जानना है, एक स्पेशल पर्पस अकाउंट खुला और जो रेवेन्यू है, जो इनकम है, वो ट्रेडिंग अकाउंट को दे दी। तो भाई मैं बेचारा तो लॉस ही दिखाऊंगा कि मेरे तो डेबिट डेबिट में ही आपने एंट्री की है, मैं बेचारा प्रॉफिट कहां से लाऊंगा, क्योंकि ये दस लाख की कॉस्ट तो मेरे पास डेबिट है और इसको बेच के जो पंद्रह लाख रुपया आया वो आप ट्रेडिंग अकाउंट में ले गए हैं। तो ये कहाँ का इंसाफ है? इंसाफ होना चाहिए सर। सर सर इंसाफ करते हैं तो सेल को आप ट्रेडिंग अकाउंट में ना ना डालें, सेल को ट्रेडिंग अकाउंट में ना ना डालें, कौन से अकाउंट में डालें सर? सर सर कौन से अकाउंट में डालें सर? Consignment अकाउंट में, Consignment अकाउंट में।
पहले सेल को रिकॉर्ड किया, फिर सेल को Consignment अकाउंट में शिफ्ट किया। अब अगर इन दो एंट्रियों में सेल सेल को उड़ा दिया जाए, सेल के नामो निशान मिटा दिए जाएं, तो भी क्या फर्क पड़ता है? डायरेक्ट एंट्री भी तो हो सकती है। क्या एंट्री हो सकती है sir? Consignee account debit, consignee account debit to consignment account. This is the entry for sale. चाहे उसने कैश में सेल की हो, चाहे क्रेडिट में सेल की हो, आपकी एंट्री यही है, क्योंकि पैसा दोनों बार उसके पास आया है, आपने पैसा कंसाइनी से लेना है। देखो मॉड्यूल में, शाबाश, सेल की एंट्री इंस्टीट्यूट एक लाइन में खत्म कर रहा है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा। और रट्टे लगाने वाले बच्चे और उनके टीचर बोल बोल के याद करते हैं consignee account debit to consignment. हमने बना के रख दी एंट्री आपके सामने। मतलब एंट्री ये हो सकती थी consignee to sale, then the sale should have been transferred to consignment. But दो का एक, दो का एक बार बार होगा तो एंट्री क्या होगी? Consignee to consignment. जिस तरह की भी सेल हो, चाहे कैश सेल की हो कंसाइनी ने आपके बिहाफ पे, चाहे क्रेडिट सेल की हो आपके बिहाफ पे, आपकी एंट्री बच्चा लोग यही रहने वाली है, पक्का करो जरा। चलो जी, पक्की बात। अब expenses incurred by consignee, expenses incurred by consignee मतलब कि जैसे गुड्स को यहां से वहां पहुंचाने में मेरा खर्चा हुआ, जिसकी रिकॉर्डिंग मैंने यहाँ Consignment अकाउंट में की। लो सर मैं थोड़ा और इसे ब्यूटीफुल बना लूं, यहाँ बाय कंसाइनी सेल तो लिख लूं ताकि मुझे कुछ कमाई की उम्मीद तो हो। पंद्रह लाख रुपए लिख लिया सर सेल की एंट्री। अब सेल उसने मेरे ब्याह पे की, मैंने रिकॉर्ड कर ली, मैंने गुड्स को वहां पहुंचाने में खर्चा किया, रिकॉर्ड कर लिया। पर जब बेटा गुड्स वहां पहुंच जाते हैं, लैंड कर जाते हैं, उसके बाद भी खर्चे होते रहते हैं। गुड्स को रखने के लिए जगह चाहिए, शायद बड़े गोडाउन की जरूरत पड़ जाए, उधर रेंट देना पड़ेगा, बिल्कुल सर। फिर कई बार गुड्स की थोड़ी बहुत एडवर्टीजमेंट करनी पड़ेगी ताकि लोग उनके बारे में जान सकें। कई बार गुड्स की वहाँ पे अपकीप रखनी पड़ेगी, केयर रखनी पड़ेगी, साफ सफाई करवानी पड़ेगी, फिर उसके बाद उसकी इंश्योरेंस करवानी पड़ेगी। ये होते हैं कंसाइनी के एक्सपेंसेस, जिन पे पहले ही कंसाइनर और कंसाइनी में जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसमें क्लियरली लिख दिया जाता है कि ये खर्चे कंसाइनर देगा या नहीं देगा। अगर हम मान के चलें कि कंसाइनी के ये खर्चे हमें पे करने हैं तो अगला टॉपिक बनता है, फिर उसकी एंट्री पे विचार करना बनता है। अब हो क्या गया कि हमारे गुड्स के रिगार्डिंग कुछ खर्चे हो रहे हैं जो हमें ही बोझ उठाने हैं। तो अगर हम इसकी भी एंट्री अपने आप बनाते, कंसाइनी अकाउंट सेल में लिख रहा है जी जब से आपके गुड्स यहाँ आए हैं मैं उन पे तेईस हज़ार रुपये का खर्चा कर चुका हूँ, तो हम एंट्री करते नॉमिनल अकाउंट है एक्सपेंस अकाउंट डेबिट तेईस हज़ार रुपये।
तेईस हज़ार रुपये डेबिट करते हैं। क्या ये खर्चा मैंने पे किया है? नहीं सर, ये खर्चा अभी मैंने पे नहीं किया, अभी तो कंसाइनी नहीं पे किया है। जैसे सेल्स का पैसा उसके पास आया था ना, इन एक्सपेंसेस पे भी जो खर्चा बनता उसी ने किया है। तो आप expense account debit to bank या कैश ना लिखें, यहाँ कंसाइनी को अपना क्रेडिटर बनाएं, क्योंकि आपको कंसाइनी को ये पैसा देना पड़ेगा। तो this is expense account debit to consignee account. Now expenses भी डेबिट हो गए और कंसाइनी आपका क्रेडिटर भी बन गया। अब एक्सपेंस का क्या करोगे, क्या इसे पी एंड एल में डाल दोगे? सर अगर पी एंड एल में डालोगे तो ये खाता किस लिए बनाया झूठ बोल के? इस खाते में Consignment के सारे एक्सपेंसेस, Consignment की सारी इनकम्स आनी है, तब पता चलेगा कि इस Consignment से हमें फायदा नुकसान हुआ या नहीं हुआ। तो अगली एंट्री क्या होगी sir? Consignment account debit, consignment account debit to क्या बेटा, टू एक्सपेंस अकाउंट, कितना बेटा, तेईस हजार रुपये। हम्म, फिर वही बात, दो का एक, दो का एक, ये नेट एंट्री क्या बन गई sir? Consignment to consignee, consignment to consignee. Institute ने क्या एंट्री दी सर? Net entry. Institute तो सीधा एंट्रियां बना के बैठा सर, समझाना थोड़ा ना है, समझाना तो टीचरों ने। तो entry will be consignment to consignee. इस तरीके से जो खर्चे कंसाइनी ने किए होंगे वो रिकॉर्ड होने लग जाएंगे। यह एंट्री आएगी टू कंसाइनी, ब्रैकेट में एक्सपेंस, मान लिया तेईस हजार। हाँ बेटा गेम समझ आ रही है आपको? एंट्रियां करनी बड़ी आसान है, एंट्रियां रटनी भी बड़ी आसान है, सिर्फ एंट्रियां समझनी मुश्किल है, और जिसको समझ आ गया उसे रिवाइज नहीं करना पड़ता। He can make the entries. जब एक्सपेंसेस की इंफॉर्मेशन आई तो एंट्री हुई एक्सपेंस अकाउंट डेबिट। किसको पैसे देने इसके? कंसाइनी को, तो एक्सपेंस टू कंसाइनी। अब एक्सपेंस कोई एसेट थोड़ा ना, वर्चुअली उसको क्लोज तो करना ही है मेरे को। तो अगली एंट्री हुई Consignment टू एक्सपेंस। इससे मैं समझ गया कि ये दो दो एंट्रियां करने के बजाय मैं एक्सपेंस एक्सपेंस बीच में से निकाल ही देता हूँ, तभी मेरा काम बड़ा मस्त चल रहा है। अब आगे आता है और सुनते हैं, सुनते जाएंगे। आगे कहता है कि अगर कोई कैश, चेक या draft, bill of exchange receive होता है कंसाइनी से सेटलमेंट के वक्त, मतलब अकाउंट सेल भेजी उसने और उसमें उसने कह दिया कि जी मेरे आपकी तरफ इतने पैसे रहते हैं तो वो पैसे भी मैं आपको भेज रहा हूँ, चेक भेज रहा हूँ, कैश भेज रहा हूँ या ਉਹਦਾ बी आर बना के भेज रहा हूँ, तो उसकी एंट्री होगी कैश, अगर कैश आया, चेक आया तो बैंक, नहीं तो बी आर, कैश बैंक या B R account debit to credit the giver, personal account consignee to consignee account.
अब सर बैड डेट्स, कमीशन, ये सारी चीज़ें मेरे हिसाब से हम पहले कमीशन की एंट्री सीखेंगे। हम पहले कमीशन की एंट्री सीखेंगे, उधर टाइप सीखेंगे, then we will move further towards bad debts. Commission के रिगार्डिंग जो थ्योरी दी हुई है वो मॉड्यूल में थोड़ी आगे है। हमें पहले थ्योरी पढ़नी होगी, कमीशन के बारे में जानकारी इकट्ठी करनी होगी, फिर ਉਹਦੀ एंट्री देखने का कोई मतलब बनता है। Commission, commission is the remuneration paid by consignor to consignee for service rendered to the former for selling the consigned goods. कहता कमीशन एक रेमुनेशन है जो कंसाइनर कंसाइनी को देता है, जो कंसाइनी ने उसके लिए सर्विसेज रेंडर की हैं गुड्स बेच के। Three types of the commissions can be provided by consignor to consignee as per the agreement, either simultaneously or in isolation. अलग अलग एग्रीमेंट भी हो सकता है, इकट्ठा एग्रीमेंट भी हो सकता है। तीन तरह की कमीशन हो सकती है। One is this ordinary commission, then del credere commission, then overriding. सबसे कैंट वाली या इंपॉर्टेंट वाली यही है, बाकी नहीं भी पढ़ते तो भी चल जाता, पर हम पढ़ेंगे, नॉलेज लेंगे। तीन तरह की कमीशन है, हो सकता है कभी कोई थ्योरी क्वेश्चन लगना हो, वहां से भी काम बन जाए। Ordinary commission, the term commission simply denotes ordinary commission. कहता अगर वर्ड कमीशन लिखा है तो उसका मतलब ऑर्डिनरी कमीशन ही होता है। It is based on a fix percentage of gross sale proceeds made by consignee. Obvious है, ज़्यादातर जो कमीशन ऐसे में होती है आपको पता ही है, जो मार्केट का रूल है कि जितने ही सेल करोगे, जैसे उसने कह दिया कि पंद्रह परसेंट आपका सेल पे, तो पंद्रह लाख की सेल की तो पंद्रह परसेंट उसका ले लो, एक करोड़ की सेल की तो पंद्रह परसेंट उस पर ले लो। It is given by consignor regardless of whether consignee is making credit sale or not. ये कमीशन टोटल सेल पे मिलनी है, चाहे आप उधार वाली सेल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। This type of commission does not give any protection to consignor from bad debts and it is provided on total sale. ये कमीशन टोटल सेल पे रहेगी, कल को जाके किसी तरह के बैड डेट्स हो जाते हैं तो कमीशन वापस नहीं होगी, बैड डेट के प्रति आपका नुकसान बना रहेगा। फिर आती है डेल क्रेडिट कमीशन, जिसके बारे कल भी मैंने हल्का सा आपको बताया था। कहता है to increase sale, to increase sale and to encourage consignee to make credit sale, consignor provides additional commission known as del credit commission. Sale को बढ़ावा देने के लिए और खास तौर पे क्रेडिट सेल बढ़ाने के लिए कंसाइनर एक और कमीशन दे देता है जिसे हम डेल क्रेडिट कमीशन कहते हैं। This additional commission when provided, this additional commission when provided to consignee gives a protection to consignor against bad debts. कहता है ये एडिशनल कमीशन जब दी जाएगी तो कंसाइनर को बैड डेट्स के अगेंस्ट प्रोटेक्शन रहेगी। कैसे? मान लीजिए हमने सौ लाख की सेल हमारे कंसाइनी ने की और उसे दो परसेंट डेल क्रेडिट कमीशन दे दी इस पर, तो दो लाख रुपए की कमीशन और बन गई उसकी। ऑर्डिनरी कमीशन उसकी पाँच परसेंट थी, वो तो दी दी।
और ये भी दे दी। अब गेम ऐसी खेल दी हमने कि ये सौ लाख में अगर कुछ क्रेडिट सेल है और कल को उसमें इशू हो जाता है, इशू इन द सेंस कि बैड डेट्स हो जाते हैं, वो बैड डेट का नुकसान कंसाइनर नहीं सहेगा, फिर वो नुकसान किसको सहना होगा? कंसाइनी को। इसलिए बेटा हमने तेरे को और कमीशन दी है ताकि तू क्रेडिट सेल करे, हमारा भी काम चलता रहे, जो भी नुकसान होएगा वो भी तू ही सहे, इसलिए एक्स्ट्रा लालच दिया इस कमीशन का। पर कंसाइनी भी बड़ा समझदार होता है, जब उसे डेल का कमीशन मिल रही होती है ना, वो बहुत सोच समझ के पार्टी सेलेक्ट करता है क्रेडिट सेल के लिए। ऐसी पार्टी सेलेक्ट करता है जिसका मार्केट में नाम नूम ठीक हो, जो डिफॉल्टर ना हो। नहीं तो इस थोड़ी सी कमीशन के पीछे अगर सौ लाख में से पंद्रह लाख के बैड डेट्स हो गए तो कंसाइनी तो लुट जाएगा। ठीक है भाई, तो ये ध्यान रखना, जब भी डेल क्रेडिट कमीशन होगी, रिस्क ऑफ बैड डेट किसका होगा? कंसाइनर का? ना सर ना, कंसाइनर का रिस्क ऑफ बैड डेट नहीं होगा, सारा risk of bad debt consignee का होगा। In other word, in other word, after providing del credit commission, bad debt is no more the loss of consignor. कहता सिंपल भाषा में आप ये भी कह सकते हैं कि डेल क्रेडिट कमीशन देने के बाद बैड डेट कंसाइनर के लिए लॉस नहीं है। अब ये कैलकुलेशन पे बोलेगा कि डेल क्रेडिट कमीशन कैलकुलेट कैसे करनी है, क्योंकि इसके बारे में ना हम अपनी एक सोच बना लेते हैं कि डेल क्रेडिट कमीशन शायद क्रेडिट सेल पे ही कंप्यूट होती होगी, जबकि ऐसा नहीं है। It is calculated on total sale unless there is any agreement between consignor and consignee to provide it only on credit sale. कहता है del credit commission by default आपकी टोटल सेल पे ही कंप्यूट होनी है। बाय डिफॉल्ट का मतलब ये होता है स्टैंडर्ड वर्जन, मतलब लीजिए कुछ नहीं लिखा तो डिफॉल्ट सेटिंग्स जिस तरह होती है ना फ़ोन की, जो पहले से ही हुआ हुआ है, तो हम ये मान के चलेंगे कि भैया टोटल सेल पे दे दो। पर ये क्वेश्चन कहे कि del credit commission two percent on credit sale, तो it will apply only on credit sales. अब आ रहा है जी थर्ड टाइप ऑफ कमीशन, ताकि हमारा कमीशन का टॉपिक इससे अच्छे से क्लोज हो जाएगा। Overriding commission. Sir overriding का मतलब होता है एक्स्ट्रा, बढ़ के। तो ये एक्स्ट्रा वाली कमीशन इसलिए दी जाती है ताकि जैसे कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में उतरा तो उसकी सेल प्रमोट करने में थोड़ी ज़्यादा एफर्ट्स हैं, ताकि कंसाइनी अपने आप को पुश करे कि हाँ यार मुझे ये करना है। सुनो, it is the extra commission allowed by consignor to consignee to promote sale at a high price than specified और to encourage consignee to put hard work in introducing the new product in the market. कहते हैं इसके पीछे दो मकसद हो सकते हैं, या तो आप एक्स्ट्रा कमीशन दे के कंसाइनी को ये कह रहे हैं कि भाई इसको थोड़े हाई रेट पे बेचना है, आपको हम तब एक्स्ट्रा कमीशन दे रहे हैं, एक तो ये मकसद हो सकता है। या दूसरा मकसद ये हो सकता है कि प्रोडक्ट नया नया है, ਉਹਦੇ बारे अवेयरनेस नहीं है इतनी मार्केट में, लोगों को पता ही नहीं है, तो एक ज़बरदस्त सेल्समैन चाहिए जो कन्विंस करे लोगों को ਉਹਦੇ फीचर्स के बारे में। तो कंसाइनी में आपको वो दिखता है और आप उसे कहते हो इसीलिए आपको हम एक्स्ट्रा कमीशन भी दे रहे हैं।
Depending upon the agreement it is calculated on the total sale. कहता डिपेंड करता है एग्रीमेंट पे कि टोटल सेल पे भी कैलकुलेट हो सकती है और difference between the actual sale and sale at invoice price और स्पेसिफाइड प्राइस। कई बार ऐसे क्वेश्चन भी हैं बेटा, ये तो बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है जिसकी ये बात कर गया। कई बार हमें ऐसे कुछ कहा जाएगा कि देखिए जी सेलिंग प्राइस तीन सौ रुपये है, पर अगर तीन सौ रुपये से जितना ऊपर बिकता है उसमें दस परसेंट आएगा, और तो हमें देखना पड़ेगा कि साढ़े तीन सौ में उसने बेच दिया, तीन सौ की शर्त लगी थी, तो दोनों का जो गैप है उस पर ये कंप्यूट होगी। That will be covered in the question, not now. In order to encourage consignee to earn higher margin, it can also be in the form of share of additional profits. कहता ये ऐसा भी कहा जा सकता है कई बार, ताकि कंसाइनी हमारे बिजनेस के साथ और इंटरेस्टेड रहे, कि प्रॉफिट में हिस्सा दे देंगे del credit commission, overriding commission के फॉर्म में। चलो ये तो बात होगी कमीशन की। अब मुझे बात ये करनी चाहिए कि in the books of consignor, in the books of consignor commission का करना क्या है। सर देखिए, कंसाइनर की बुक्स में कमीशन एक खर्चा, इसके अलावा और कुछ नहीं, क्योंकि ये कमीशन इनकम कंसाइनी के लिए होगी, कंसाइनर के लिए तो खर्चा। तो खर्चा है तो कौन सा अकाउंट हुआ? नॉमिनल। नॉमिनल में एक्सपेंसेस को क्या करते हैं? डेबिट। तो अगर आप कमीशन का अकाउंट खोल लेते हैं मान लीजिए, तो कमीशन अकाउंट डेबिट हो जाता। तो आप ये उसे पे करते हैं कैश में? नहीं नहीं सर, वो पता क्या करता है, उसके बाद सारा पैसा आया होता है सेल करके, वो उसमें से एक्सपेंसेस भी रख लेता है जो उसने किए होते हैं, और कमीशन की भी एडजस्टमेंट कर लेता है। मतलब वो तेज होता है बंदा। मान लो हमारा माल बेच के पंद्रह लाख रुपए उसके पास आया, इसमें से वो हमें याद कराता है सर दो लाख तो एडवांस आ गया था, हम कहते हैं हाँ वो तो आ गया था सर, डेढ़ लाख मेरी कमीशन बन गई, तेईस हज़ार मैंने खर्चे के लेने हैं। चलो जी बेटा जी, तो ये सारा कुछ माइनस करके ना वो हमें भेज देता है। तो हमें कैश में उसे हाथ में या चेक भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ती कमीशन का, वो अपने आप ही रख लेता है। तो जब हम कमीशन का खर्चा बुक करेंगे तो यहाँ कमीशन अकाउंट तो डेबिट कर लेंगे, नीचे टू बैंक तो हो नहीं पाएगा, टू बैंक तो हो नहीं पाएगा। ये किसको जा रही है कमीशन, किसकी तरफ हमारी लाइबिलिटी बन रही है कमीशन पे करने की? सर कंसाइनी। तो entry will be commission to consignee account. Entry की मेकिंग समझो बेटा, बुक पे ध्यान ना दो। Commission to consignee, personal account credit कर दिया, debit the receiver credit the giver. अब अगर कमीशन का खाता यहाँ डेबिट हो गया है, कमीशन का खाता यहाँ डेबिट हो गया है, तो इस खाते को एंड भी करना है, खर्चे को बुक भी करना है, तो कहाँ ट्रांसफर होगा सर? स्पेशल पर्पस अकाउंट। कौन सा account? Consignment. Entry will be consignment account debit to commission account, to commission account, consignment to commission account. ध्यान से देखो, दो का एक स्कीम फिर से लागू होने लगी है। ये देखें, इसको अगर हटा दें, इसको भी हटा दें, तो entry will be consignment to consignee.
यही आपके सामने होगी। मैं चलता हूँ, वहाँ पहुँच रहा हूँ। सर मेरा तरीका थोड़ा सा आपको अलग लग सकता है, मैं समझाने बैठ जाता हूँ, मैं एंट्रियाँ रटवाने नहीं देता कभी भी लोगों को। मैं कहता हूँ समझो, सीधी नहीं बनी वो एंट्री कभी भी। ये देखिए कमीशन की एंट्री ये रही सरकार की, सरकार कह रही है कमीशन की एंट्री ये, consignment to consignee, consignment to consignee, ये लो consignment account debit to consignee account. It's very straight forward looking entry अगर यहाँ देखते हैं, पर इसके पीछे जो राज छुपे थे वो हमने क्लियर आपके साथ किए। लीजिए सर, यहाँ तक हुआ। अब बैड डेट्स की बात हम कर लेते हैं आपके साथ, क्योंकि पहले तो हम बात कर ही नहीं रहे थे बैड डेट्स की, क्योंकि मैंने कहा था डेल कर कमीशन आने दो, नहीं तो इसकी बैड डेट्स की बात समझ ही नहीं आनी। अब जो ये कहता है मैं तैयार हूँ बात करने के लिए, बुलाओ इसको। Accounting entry for bad debt will depend upon whether del credit commission is paid to consignee. कहता जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बैड डेट का है वो डिपेंड करता है इस बात पे कि क्या आप डेल क्रेडिट कमीशन दे रहे हैं। कहता अगर डेल क्रेडिट कमीशन नहीं दे रहे हैं कंसाइनी को, ध्यान से सुने, कान खोल लें अपने, डेल क्रेडिट कमीशन नहीं दे रहे हैं कंसाइनी को, नहीं दे रहे हैं कंसाइनी को, then entry will be consignment account debit to consignee account. Bad debts book करने पड़ेंगे आपको। इसकी भी मेकिंग समझाता हूँ। देखो जब सेल होएगी, जब सेल होएगी तो मैंने एंट्री क्या डाली, कंसाइनी को क्या बना लिया अपना debtor, consignee account debit to consignment account. पूरी तो याद कराने की जरूरत नहीं ना, शॉर्टकट में कर दी। अब पूरी क्या थी, consignee to sale, sale to consignment, shortcut में कर दी है। मान लो डेटर बना लिया डेढ़ सौ लाख से। अब एंड में कंसाइनी कहता है कि सर ये डेढ़ सौ लाख में से ना एक पार्टी को ना यार सात लाख रुपए की सेल की थी, वो पैसे नहीं दे रहे, बहुत बदमाश बंदे हैं, लीगल नोटिस भी दे लिया, सब कर लिया, वो पैसे नहीं दे रहे। मैं वो अच्छा भाई यार पैसे ही नहीं दे रहे, क्या सर मैं कुछ नहीं कर सकता, आप एक्शन लेना चाहते ले लें, तो ये मैं पैसे आपके दे नहीं पाऊँगा क्योंकि मेरे को वो नहीं दे रहे हैं, क्योंकि मैं तो तभी दूँगा ना जब वो देंगे, मैंने तो माल खरीदा नहीं, खरीदा तो किसी और ने, मैं तो बीच में एक एजेंट हूँ आपका जो माल बिकवाता, तो मुझे बहुत बुरा लगेगा। फाइनली मैंने भी एफर्ट की, उसके बाद डिसाइड किया कि ये पैसे तो आने नहीं, तो कंसाइनी पूरे डेढ़ सौ लाख से डेबिट हुआ हुआ है, सात लाख रुपए इसमें से अब आने नहीं वाले हैं, तो there will be bad debts. तो बैड डेट एक एक्सपेंस होता है, नॉमिनल अकाउंट होता है, bad debt account debit, credit किसको सर, कंसाइनी को, टू कंसाइनी अकाउंट सात लाख रुपए, ऐसे होनी चाहिए एंट्री। अब ये बैड डेट का नुकसान मेरे पे ही है क्योंकि मैंने उसे डेल क्रेडिट कमीशन नहीं दी थी, तो इस लॉस को भी मैं अपने Consignment अकाउंट में बुक करूं? यस सर करिए जरूर। तो entry will be consignment account debit.
To bad debt account, consignment to bad debt. Low sir सात लाख। अब ध्यान से देखो प्यार से, बैड डेट्स और बैड डेट्स उड़ा दो, एंट्री क्या बनी सर? हर जगह दो का एक, दो का एक, दो का एक। यहीं से रट्टे लगते हैं अकाउंट्स के। फाउंडेशन में गलत मल टीचर के हाथ चढ़ गया बच्चा, उसने लगवा दिए रट्टे, बच्चा बन गया लप्पेबाज बिल्कुल ही। थोड़ी सी स्विंग हुई, फिर इंटर और फाइनल में बच्चा आउट। बच्चे को समझ नहीं आ रही आ कहाँ से रही है। ये देखो एंट्री तो देखो ना वहाँ कैसे दी है। एंट्री दी है कि जब डेल क्रेडिट कमीशन ना हो बैड डेट की एंट्री डाल दो, Consignment टू कंसाइनी अकाउंट। नलायक पार्टियाँ रोती हैं, कहती बैड डेट की एंट्री में बैड डेट ही नहीं दिखाई दे रहे। सुपर नलायक पार्टियाँ देखो क्या कहती हैं, कहते ऐसे तो कमीशन की एंट्री में कमीशन भी नहीं दिखाई दी, क्योंकि वो भी दो से एक बनी हुई है। तो you have to be very careful about your concepts. Accounts में टाइम आप ज़्यादा ले लें किसी चैप्टर में, जैसे आपका दोस्त तीन दिन में चैप्टर कर देता, आप सात दिन ले लेते हैं, कोई बात नहीं बेटा, प्रोवाइडेड आप अच्छे कॉन्सेप्ट कर रहे हैं। ये नहीं कि आप साथ में फेसबुक चलाते रहते हैं तो आपकी स्पीड स्लो हो जाती है, वो नहीं कह रहा मैं। आप समझने में टाइम लेते हैं इसलिए आपको टाइम लग जाता है। अच्छी एंट्री समझ के चलते हैं। डन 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 सर। आगे कहते हैं when del credit commission is paid to consignee. भैया अगर डेल क्रेडिट कमीशन कंसाइनी को आपने दे रखी है तो क्या आप उसकी ये बातें मानोगे कि सात लाख रुपए नहीं आ रहे? आप कहोगे भाई साहब नहीं आ रहे तो हम क्या करें, हमने तो आपको पहली एक्स्ट्रा कमीशन दे दी थी जिसका नाम था डेल क्रेडिट कमीशन, और उसकी टर्म्स ये कहती थी कि अगर ये पैसे नहीं भी आए तब भी आपको ये पैसे देने होंगे। तो I will not agree for this entry, I will not accept these bad debts. मैं कहूँगा मेरा हिसाब तो इसके अकॉर्डिंग ही चलेगा, मैं ये एंट्री डालूँगा ही नहीं। अब जब ये एंट्री ही नहीं हो गई तो फिर ये एंट्री कैसे हो गई? अब जब दो ही नहीं होंगी तो उनका एक कैसे होगा? तो इंस्टीट्यूट क्या लिखेगा? कहेगा no entry is recorded because bad debt का नुकसान किसने बियर किया? कंसाइनी ने, कंसाइनी ने। और बातें आ रही हैं कि अगर गुड्स को टेक ओवर कर ले कंसाइनी तो क्या होता है, स्टॉक बच जे तो।